Hello everyone, welcome back. So video शुरू करने से पहले kindly please subscribe my channel and also hit the bell icon ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें। एंड हो सके तो यार कभी कभी इंस्टाग्राम पर भी अपने दर्शन दे दिया करो। तो स्टोरी में सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन करवा दें। हमारे मेन लीड का नाम है जून, हमारी फीमेल लीड का नाम है मिंजे एंड इसमें हमारे एक और सेकंड मेन लीड है, इसका नाम है हाईजुन। की स्टार्टिंग हमारी फीमेल लीड से होती है जो कि एक बहुत ही सिंपल टाइप की लड़की थी एंड वो अपने पुराने स्कूल के बारे में बताती है कि जब वो नर्ड टाइप की लड़की थी तो उससे कोई फ्रेंडशिप नहीं करता था एंड उसके गॉगल्स भी लगे हुए थे, सभी लोग उससे दूर भागते थे। बट अब वो जब न्यू स्कूल में ट्रांसफ़र हो रही है तो वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने देगी, वो अपने साथ इतना बुरा बर्ताव तो अब होने नहीं देगी। इसके बाद वो मेकअप करना सीखती है एंड मेकअप से तो भाई वो एकदम ब्यूटीफुल बनी जाती है। स्कूल में एंटर करती है तो अपने आप से बातें ही कर रही थी कि इस बार मैं ऐसा कुछ भी नहीं झेलूंगी जो कि मुझे अच्छा फील ना हो, मैं नए फ्रेंड्स बनाऊंगी एंड देखना स्कूल की सबसे मोस्ट पॉपुलर गर्ल भी बनूंगी। आज का मेरा प्लान बस यही है कि मुझे सबसे पहले स्कूल में जाकर एक बेस्ट फ्रेंड बनानी है। एक दिन में बेस्ट फ्रेंड बन जाते हैं क्या। इसके बाद जब बगल में आए हुए एक बहुत ही बड़े ग्रुप को देखती है तो यहाँ पर वो कहती है काश मेरा भी ऐसा कोई ग्रुप हो जिसमें इतने सारे लोग हों एंड मेरे मेरे इतने सारे अच्छे फ्रेंड्स हों जो कि मुझे अच्छे से ट्रीट करें, मुझे कभी भी अकेला फील ना होने दें। इसके बाद वो कहती है कि हाँ वो ऐसा करेगी एंड देखना वो ये सब डिज़र्व करती है, वो थोड़ी ना हमेशा अकेली रहेगी। इसके बाद वो स्कूल में एंटर करती है, यहाँ पर टीचर उसे सभी स्टूडेंट के सामने खड़े कर देते हैं, लेकिन मिंजे का मुंह तो खुलता ही नहीं है। वो चुपचाप खड़ी रहती है एंड सोचती है कि एक मिनट एक मिनट सोचने दो सोचने दो, मैंने क्या क्या सर्च किया था। इसके बाद हम बताते हैं कि मिंजे को दरअसल सोशली बात करना आता ही नहीं है, उसे पता नहीं है कि फ्रेंड से कैसे बात की जाती है। इसके बाद वो वीडियोस के बारे में सोच रही थी कि उसने कन्वर्सेशन की वीडियो देखी थी जिसमें उसे ऐसा बताया गया था कि सबसे पहले चेहरे पर स्माइल रखो एंड अच्छे से बात करो तो देखना सारे चुटकियों में फ्रेंड बन जाएंगे, चुटकियों में। इसके बाद क्या था, वो काफ़ी ट्राई करती है। यहाँ पर सारी क्लास उसे सन्नाटे से देख रही थी कि यार लड़की थोड़ी एरोगेंट टाइप की नहीं लग रही। तभी उसका मुंह बस अपना नाम बताने के लिए खुलता है। इसके बाद सभी उसके लिए तालियां बजाते हैं जो कि बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था। उसे लग रहा था शायद वो अपना नाम बताएगी तो सभी उसके बारे में गॉसिप्स करने लगे कि ये इसे बात भी करना नहीं आता। इसके बाद वो थोड़ी सरप्राइज होकर अपनी डेस्क पर बैठ जाती है। टीचर चले जाते हैं तो उसे लगता है कि यार अब उसे किसी से बात करनी चाहिए। इसके बाद वो कुछ लड़कियों के पास जा रही होती है जो कि काफ़ी काम होकर बैठी होती है। जैसे मिंजी उन्हें हाय बोलती है वो सारी उठ के उसे इग्नोर करके आपस में लड़ने लगती है। इस बात को देखकर मिंजी को लगता है कि अरे यार इन लड़कियों से अच्छा तो मैं बात ही ना करूं, क्या पता मुझे ही मार पीट के सही कर दें। इसके बाद वो कुछ बच्चों के पास जाती है जो कि बहुत ही अच्छे से पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन उनमें भी पढ़ाई को लेकर झगड़ा हो जाता है कि तुम ये क्वेश्चन ढंग से नहीं कर रहे हो। इसके बाद मिंजे को लगता है कि यार चलो छोड़ो, मैं शायद पिछली बार की तरह अभी भी सिंगल ही रह जाऊंगी, मतलब मेरा कोई फ्रेंड नहीं बनेगा।
इसके बाद जब क्लास से बाहर निकलती है तो एक लड़की उसे टकरा जाती है एंड उसका जो स्नैक्स है वो नहीं जाता है। तभी यहाँ पर वो लड़की खुद उठकर मिंजे को सॉरी बोलती है बिकॉज़ मिंजे बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही थी। इसके बाद वो मिंजे को अपना स्नैक्स भी ऑफर करती है। तभी मिंजे अपने पास को याद करती है कि जब वो बिल्कुल सिंपल टाइप हुआ करती थी, मतलब इतनी ब्यूटीफुल नहीं थी, तब अपनी क्लास की लड़कियों को स्नैक्स ऑफर करती थी, बट वो उसे रिजेक्ट कर देती थी ये कहकर कि नो थैंक्स, हम ये नहीं खाते। इसके बाद मिंजे सोचती है कि सच में मेरी लाइफ चेंज होने पर आई है। मिंजे उस लड़की से स्नैक्स लेकर काफ़ी ज़्यादा खुश होकर अपनी क्लास में बैठ जाती है। तभी क्लास की मोस्ट पॉपुलर गर्ल उससे मिलने के लिए आती है। यहाँ पर वो मिंजे से थोड़ी बात करती है तो मिंजे कहती है कि मुझे इससे क्या आंसर देना चाहिए। इसके बाद वो कहती है कि क्या तुम यहाँ पर अभी ट्रांसफ़र हुई हो। तभी उसे यहाँ पर आने की वजह पूछती है, बट वो कुछ भी नहीं कहती। वो कहती है कि बस ऐसे ही। लेकिन उसका यहाँ पे आने का सबसे पहला कारण ये था कि उसके डैड का ट्रांसफ़र हो गया था, लेकिन वो अभी बताती नहीं है। इसके बाद वो थोड़ी सी बात करती है, लेकिन वो तीनों लड़कियाँ उसकी फ्रेंड बन जाती हैं एंड वो सभी काफ़ी अच्छे से एंजॉय कर रहे थे। तभी मिंजे जब क्लास से बाहर निकलती है तो वो सोचती है कि यार मेरा सपना पूरा हो गया, मैं यहाँ स्कूल में मोस्ट पॉपुलर गर्ल बन गई एंड अब हम बटरफ्लाइज की तरह यहाँ पर घूम रहे हैं। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस फील करती है कि उसने एक दिन में ही अपने फ्रेंड्स भी बना ली एंड बेस्ट फ्रेंड भी बना ली, मतलब बनी गई यार उसके हिसाब से तो उसके लिए यही बेस्ट फ्रेंड है। इसके बाद अब वो उनके साथ लंच करने के लिए भी जा रही है। अब दैट जब ये सीढ़ियों से नीचे उतरते हैं तो मिंजे के पास एक बॉल आकर रुकती है। तो यहाँ पर जो जीवान सबसे पॉपुलर लड़की रहती है वो यहाँ पर अपने दो फ्रेंड संगसू और हाई जून से इन्हें इंट्रोड्यूस करवाते हैं। हाई जून हमारे ड्रामे का सेकंड मेन लीड है, तो उसकी पर्सनैलिटी बिल्कुल सेम ही मैच खाती है, मतलब वो क्लास प्रेसिडेंट है, हमेशा फर्स्ट आता है, हम्बल है, सभी से बहुत प्यार से बात करता है, ऐसा कि किसी की भी नज़रें उस पर फिसल जाएँ, किसी का भी दिल उस पर आ जाए। संगसू की बात करें तो वो हमेशा मजाक के मूड में रहता है एंड वो बातें भी काफ़ी सिली करता है। यहाँ पर हाय जून और संगसू तो अपने आप को इंट्रोड्यूस करवा देते हैं, लेकिन जैसे ही जून का नंबर आता है जीवान उससे कहती है कि अपने आप को इंट्रोड्यूस तो करवाओ पागल। यहाँ पर जून उसे इग्नोर करके वहाँ से जाने लगता है, बट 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 वहाँ से जा रहा होता है तो उसका ब्रेसलेट मिंजे के स्वेटर में अटक जाता है। इसके बाद बेचारा सीढ़ियों से गिरने वाला ही होता है, बट हमारी फीमेल लीड उसे पकड़ लेती है, जैसे कि हीरो हीरोइन को पकड़ता है, बट इसमें थोड़ा उल्टा है। हमारी मिंजे जून को पकड़ लेती है, जून थोड़ा डरा हुआ रहता है, अगर वो गिर जाता तो उसका सर्वर फूट जाता। इसके बाद जून को याद आता है कि मैं तो एक लड़की के बाहों में हूँ, तो मिंजे की तरफ थोड़ा घूर कर देखता है कि how dare you touch me. इसके बाद मिंजे उससे कहती है कि सॉरी मेरा इंटेंशन नहीं था, तुम गिर गए इसलिए मैंने तुम्हें पकड़ लिया। इसके बाद जून उससे कुछ भी नहीं कहता है, वहाँ से चला जाता है। हाई जून मिंजे की हेल्प कर रहा था बिकॉज वो नए स्कूल में आई है तो उसे नए ग्रुप ज्वाइन करने होंगे एंड उसे वहाँ का शेड्यूल भी नहीं पता था। इसके बाद हाई जून उसे सब कुछ बताने लगता है, लेकिन यहाँ पर जो एक लड़की, इसका शायद हमारे हाई जून पर थोड़ा बहुत क्रश है, उसका नाम है दाए। दरअसल यहाँ पर हाइजन को पसंद करती है तो वो कहती है कि एक मिनट मैं उसे बता दूंगी, तो इट्स ओके, तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए। इसके बाद हाइजन कहता है कि ओके अगर तुम बता दोगी तो मेरी क्या ज़रूरत है। आफ्टर दैट वहाँ से चला जाता है। जून, संग सू और, और मिंजे म्यूज़िक क्लास के लिए आते हैं। यहाँ पर संग पिछली बात के लिए चढ़ाता है एंड कहता है कि वहाँ पर एक डेस्क खाली है, मैं तुम दोनों के लिए ना एक सेपरेट डेस्क चूज़ कर दूंगा एंड चिंता मत करना, तुम्हारा रोमांटिक वाला माहौल कभी खाली नहीं जाएगा। इसके बाद जून उसे घूर कर देखता है और कहता है कि अपनी ज़बान संभाल के बात किया कर, एक दिन इतनी बुरी पड़ेगी ना कि बस सब बोलने लायक नहीं रहेगा। लेकिन संगसू का मुंह बंद नहीं होता। इसके बाद टीचर उसके पीछे से आकर उसे दे मारती हैं। वो कहती हैं कि अपनी डेस्क पर जाके बैठ जाओ। जे जून से बात करने की कोशिश करती है बिकॉज वो नए स्कूल में आई है तो उसे लोगों से थोड़ी जान पहचान तो बढ़ानी पड़ेगी, बट जून उसे इग्नोर करता है, शायद उसे सुना नहीं या क्या पता उसे इग्नोर कर दिया। आफ्टर दैट मिंजे टीचर के पास जाती है तो उसे पता चलता है कि टीचर उसे कोई और ही समझ रहे हैं। मतलब मिंजे की जो फॉर्म है उस पर उसकी गॉगल वाली फ़ोटो लगी हुई थी एंड सेम नाम मिंजे, ऐसे ही नाम की एक और लड़की है जिसका फेशियल एक्सप्रेशन तो पता नहीं बट उसके बाल बिल्कुल हमारे मिंजे की तरह हैं। यहाँ पर टीचर उसे मिसअंडरस्टैंड कर लेते हैं कि ये हाँ मिंजे ही है। इसके बाद मिंजे को लगता है कि व्हाट रॉन्ग विथ मी, मतलब मैं किसी और की आईडी पर यहाँ पर बैठी हुई हूँ, शायद उन लोगों ने उससे गलती से दूसरी वाली मिंजे समझ लिया है जो कि वो है ही नहीं। दरअसल उनके नाम सेम होने की वजह से उन दोनों में काफ़ी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ रही थी। इसके बाद मिंजे को लगता है अगर मैं अभी सबको बता दूंगी तो सभी मुझे फ्रॉड समझेंगे एंड मैं ये कैसे बता सकती हूँ। इसके बाद मिंजे को थोड़ा अजीब फील होता है, क्या पता मेरी असली जो आइडेंटिटी है वो रिवील होने के बाद सभी मुझे छोड़कर चले जाएं, चीटर कहकर मेरी दोस्ती भी तोड़ दें। मतलब डेढ़ दिन की दोस्ती पूरी भी नहीं हुई थी, वही सारी रुकावटें आने लगी। मिंजे सेकंड मिंजे का इंस्टाग्राम अकाउंट देख रही थी जो कि काफ़ी पॉपुलर थी। के पास हाइजन आता है और वो उसे कहता है कि उसे पता है कि वो मिंजे नहीं है जो कि बाकी लोग समझ रहे हैं। जे के चेहरे का तो रंग ही उड़ जाता है और कहती है कि तुम्हें कैसे पता। तभी हाइजन कहता है कि उसे सब कुछ पता है एंड तुम चिंता मत करो, मैं किसी को भी नहीं बताऊंगा। तभी हाइजन कहती है कि सीरियसली? तभी हाइजन कहता है कि हाँ यार, मैं किसी को नहीं बताऊंगा। आफ्टर दैट वो मिंजे की हेल्प करता है एंड उस लड़की का नंबर भी ढूंढ कर लाता है और कहता है कि शायद ये तुम्हें हेल्प करे एंड मुझे लगता है तुम्हारी काफ़ी हेल्प हो रहेगी। यहाँ पर मिंजे को लगता है कि शायद हाइजन उसे पसंद करने लगा है। इसके बाद वो कहती है तुम मेरी इतनी मदद क्यों कर रहे हो। तभी हाइजन कहता है कि सच बताऊं। तभी मिंजे कहती है कि हाँ बता ही दो। इसके बाद हाइजन कहता है क्योंकि मुझे तुम पर तरस आ रहा है। इसके बाद क्या था, हमारी मिंजे के दिल के चार टुकड़े हो जाते हैं। वो कहती है कि अच्छा तरस आ रहा था, ठीक है गुड बाय। इसके बाद वो वहाँ से बाय बाय कहकर चली आती है। आफ्टर दैट वो बीच पर खड़ी थी एंड अपनी इतनी मिजरेबल लाइफ को कोस रही थी कि उसे अभी तो फ्रेंड्स मिले जो कि उसे मिस इंटरप्रेट कर रहे हैं कि वो दूसरी वाली मिंजे है जो कि इतनी ज़्यादा पॉपुलर है इंस्टाग्राम पे, लेकिन वो तो वो है ही नहीं। इसके बाद वो सोचती है कि उसकी लाइफ इतनी ज़्यादा मिजरेबल क्यों है, वो बस ये चाहती है कि वो बस इस वर्ल्ड से डिसअपेयर हो जाए। यहाँ पर हमारा मेन लीड जून उसे देख रहा होता है। मिंजे स्टोर में जाकर कुछ खरीदने लगती है तो जून को लगता है शायद वो सुसाइड करने वाली है, मतलब टैबलेट्स खरीद रही है मरने के लिए। इसके बाद जून जाकर वो उन टैबलेट्स को झपट लेता है और कहता है कि एक मिनट, तुम ये सब क्या कर रही हो। इसके बाद दोनों बैठकर बातें करते हैं। यहाँ पर जून से पता नहीं लगने देता कि उसने उसकी सारी बातें सुन ली थी और उसे लग रहा था कि शायद वो सुसाइड करने वाली है। इसके बाद मिंजे उससे बात करती है और कहती है कि तुम्हें कभी ऐसा फील हुआ कि तुम्हें ऐसा लगता हो कि वर्ल्ड से डिसअपेयर हो जाऊँ। इसमें कितनी सारी मिस्ट्रीज हैं एंड कितने सारे डिसअपॉइंटमेंट्स हैं।
यहाँ पर जून अनएक्सपेक्टेडली कह देता है कि हाँ मुझे भी कभी कभी लगता है, बट इस बात को वो ज़्यादा लॉन्ग तक चलाता नहीं है। वो कहता है कि ठीक है, हमारी बात यहीं पे कट ऑफ होती है, अब हम अपने अपने घर को चलते हैं। अगले दिन दूसरे वाली मिंजे की एंट्री होती है एंड वो भी अभी भी इस स्कूल में ट्रांसफ़र होकर आई थी, लेकिन उसने अपना गेटअप बिल्कुल पुरानी मतलब हमारी रियल वाली मिंजे की तरह बनाया हुआ था, जो कि वो पहले वाले स्कूल में रहती थी। अब ये क्या मांजरा है और ये सब ये क्यों कर रही है, ये तो हमें अभी पता चलेगा ही नहीं। इसके बाद जब वो क्लास में सभी को अपने आप से इंट्रोड्यूस करवाती है कि हेलो एवरीवन, I am मिंजे। इसके बाद सभी कहते हैं कि मिंजे, एंड इस बार कोई तालियां नहीं बजाता बिकॉज वो ब्यूटीफुल गेटअप में नहीं आई है। एंड इस वाली मिंजे को हम अकेला मिन बुलाएंगे एंड अपनी रियल वाली मिंजे को मिंजे बुलाएंगे। इसके बाद मिन जाकर अपनी डेस्क पर बैठ जाती है और यहाँ पर मिंजे की जो सारी बाकी फ्रेंड्स थी वो मिंजे के साथ सेल्फीज ले रही थी और कह रही थी कि हमारी मिंजे तो इतनी ज़्यादा ब्यूटीफुल है बट सेकंड वाली मिंजे तो नहीं है। यहाँ पर मिंजे को लगता है कि ये लोग इतने ज़्यादा तेज़ बोल रहे हैं, क्या पता वो सुन ले एंड उसे थोड़ा बुरा फील हो। इसके बाद वो मिंजे से बात करने की कोशिश करती है एंड उसके साथ साथ वॉशरूम में भी जाती है। यहाँ पर मिंजे उससे बात करने से बिल्कुल मना कर देती है और कहती है कि देखो आगे से ऐसा प्रिटेंड भी मत करना कि तुम मुझे जानती हो, मुझे इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता एंड जैसा चल रहा है वैसा चलने दो। इसके बाद मिंजे को ये बात क्लियर तो करनी थी कि वो पॉपुलर वाली मिंजे वो नहीं है, इसके चक्कर में उसे इतने सारे पापड़ बेलने पड़ रहे थे। पर संगसू हाइजन से कहता है कि तुम्हें नहीं लगता कि जून और मिंजे काफ़ी ज़्यादा क्लोज आ रहे हैं? तभी हाइजन कहता है कि उससे नहीं लगता बिकॉज जून कुछ ज़्यादा ही कोल्ड है एंड वो ऐसे इतनी जल्दी पिघल नहीं सकता। इसके बाद वो मिन के पीछे मिंजे को जाते हुए देख लेता है। इसके बाद वो मिंजे से बात करता है क्योंकि उसे सारा माजरा पता रहता है। तो मिंजे कहती है कि उसने तो उससे ऐसा कहा है कि वो उसे जानती भी नहीं है, ऐसा प्रिटेंड करे। तभी हाइजन कहता है कि लड़की बहुत ज़्यादा टेढ़ी खीर है, ऐसे हाथ नहीं आने वाली बेटा, बहुत कुछ करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर हम क्लास में देखें मिंजे की फ्रेंड्स मिन को काफ़ी उल्टा सीधा बोल रही थी कि वो तो ब्यूटीफुल नहीं है, हमारी मिन तो कितनी ज़्यादा पॉपुलर है एंड जो हमारी मिन है उसका नाम रख दो पॉपुलर मिन एंड जो नहीं है नाम रख दो लोनर मिन। ये बात मिन को कहीं भी नहीं चुभ रही थी। वो कह रही थी ये लोग कितनी ज़्यादा सिली हैं, मतलब कुछ ही बातें करेंगे, मुझे इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता एंड मैं इन चीज़ों को ज़्यादा अपने माइंड पर कभी नहीं लूँगी एंड ये सब चीज़ें मैं पहले भी झेल चुकी हूँ एंड अब मैं इस सब चीज़ों को दोबारा झेलना नहीं चाहती, फ्रेंड्स एंड सब कुछ। शायद इस मिन की ज़िंदगी में और भी कुछ हुआ होगा जो कि हमें आगे एपिसोड्स में पता चलेगा। जब जून और मिंजे बाहर निकल रहे होते हैं तभी संगसू आता है एंड उन दोनों पर फूलों की बारिश करने लगता है और कहता है कि रोमांटिक माहौल, रोमांटिक कपल एंड बस यार लोगों को थोड़े रोमांस की कमी है। इसके बाद मिंजे कहती है कि संगसू रहे हो, तभी जून उसे बहुत ही घुर्राते हुए देखता है एंड जून वाज लाइक पगला पगला गए हो का। संगसू कहता है कि पगला तो हम नहीं गए, तुम कुछ दिनों में पगलाने वाले हो, क्यों? बिकॉज मिंजी तुम्हारे साथ है। यहाँ पर टीचर आकर फिर से संगसू को पकड़ लेते हैं, उससे कहते हैं कि अब बहुत ज़्यादा रोमांस कर लिया, अब इन सब चीज़ों को साफ़ करो। इसके बाद बेचारों का रोमांटिक माहौल तो नहीं बन पाता, बेचारों को सफाई ज़रूर करनी पड़ती है। इसके बाद तीनों नीचे सफाई में लग जाते हैं।
और यहाँ पर मिन की बात करें तो ये लड़की काफ़ी ज़्यादा स्कैरी है। दरअसल ये मिंजी को खींच कर एक रूम में ले जाती है और कहती है तुम मुझसे चाहती क्या हो, तुम मेरे आसपास इतने दिनों से घूम रही हो, मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि कभी ऐसा प्रिटेंड मत करो कि तुम मुझे जानती भी हो। इसके बाद मिंजी कहती है कि प्लीज़ मेरी हेल्प करो, बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हो रखी है तुम्हारी वजह से एंड मेरी वजह से। इसके बाद वो मिन को सारी बात बताती है कि तुम्हारे और मेरे नाम सेम होने की वजह से ये सब मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई। अब मिंजी कहती है कि अच्छा तो ये सब हो रखा है। इसके बाद वो कहती है कि तुम्हें जितनी जल्दी हो सके सबको क्लियर कर लेना चाहिए, बिकॉज मुझे लगता है इसके चक्कर में तुम्हें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। और ये सब बात मैंने एकदम सही बोल रही थी, लेकिन मुझे को लग रहा था कि अगर वो ये सब बताएगी तो इससे और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, अगर नहीं बताएगी तो भी होनी है, मतलब बताओ चाहे ना बताओ, एक दिन पता चल गया तो सारी बातों का खुलासा तो हो ही जाएगा। एंड इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तक के लिए bye bye guys, take care.